चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स एक्जांपल की तरफ अपना नेक्स एक्जांपल है कि शो देट ये नंबर प्लस ये नंबर इस डिविजिबल बाई 7 इन दोनों का सम जो आएगा वो डिविजिबल आएगा 7 से तो इसमें हम ना इसको ब्रेक करके करेंगे मैं पहले इस प उसका अंसर निकाल लिया फिर वह इतना आजाएगा उसका solution अभी हम discuss करते हैं फिर जब बी का निकालोगे ना बी नंबर है आपके पास 5555 तुदि पार 2222 ये आजाएगा आपके पास 2 mode 7 आप निकालेंगे तो ये आपका को दुखा करने वाला काम होगा ये discuss करेंगे ये आ हमने concurrences में किया ना इन दोनों को एड कर सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड को और राइट हैंड साइड को तो इस इंप्लाइज आ जाएगा लास्ट में 2222 तुदि पार 5555 यहां पे दूसरा नंबर ये लेफ्ट हैंड को एड किया तो ये रिक्वाइट नम बन जाएगी हमारी जिसका अंसर निकाल ले इस कॉनकुरेंट 552 कितना आ जाएगा 7 दोर्ण 7 कितना होता है अब 7 तो रिमेंडर नहीं हो सकता न विसिकली आगे डिवाइड हो जाएगा साथ तो उसका रिमेंडर कितना बचेगा जीरू जीरव रिमेंडर बचने का मतलब है कि यह लिए जो नं नबर गाफी छोटा लिया था मैंने राइट हैंड साइड में हमने वन बनाना है देखिए यहां पर बना हो ठीक है यहां इस टेप से पहले तक यह वाले स्टेप में बनाने के बाद हम पावर जितनी मर्जी कर सकते हैं ठीक है तो पहले हमारा काम था 2222 को मैंने एक नंबर लि ठीक है तो यह पहली को अगरेंगे आगे हमकाम इसका स्क्वेर कर दीजिए स्क्वेर करती ही क्या आएगा आएगा आपके पास 3 स्क्वेर इस नाइन 9 को आगे डिवाइड करोगे 7 से तो वो कितना आ जाएगा रिमेंडर 9 is congruent to basically 2 mode 7 तो ये पहली और last सी क्या आ जाएगा मारे पास 2 2 2 2 का square is congruent to 2 mode 7 यहाँ पर अभी वी 1 नहीं बना 7 को जब divide 7 से जब divide करूँ मैं number ऐसा number 2 की power में कौन सा आता है answer 1 आ जाए 8 आएगा वो 2 की पार कितनी करनी पड़ेगी उसके लिए 3 करनी पड़ेगी तो दोनों तरफ मैंने power 3 कर दी यहाँ पे square की power 3 होई तो यहाँ पे 6 हो जाएगा इस congruent 2 2 की जगा 2 cube आ गया 2 cube is 8 8 को जब 7 से डिवाइड गया तो answer is 1 ठीक है यहाँ तक पहुंचना हमारा main काम होता है यह 6 यह 1 more 7 तक आ गया अब देखिए अब मैंने कहा तक जाना है 5 5 5 5 5 तक तो इस power को 6 से डिवाइड कर लीजिए वो 925 आ जाएगा ठीक है basically इसका multiple ही करना ना हमने ऐसे तो यहनी 5 5 5 5 5 इसके टेबल पर आ जाएगा सिदा सिदा तो 6 को 6 की power क्या करें कि वो इसके पास आ जाए सबसे तो इसका question निकाल लिया हमने 6 से डिवाइड किया 925 आएगा question तो यह बन जाएगी 6 into 925 होता आपके पास 5550 तो यह आगा नमबर हमारे पास इसको मैंने 3rd equation मान ली अब मेरा काम क्या है हमने power कौन सी तक पहुंचना है 5555 तक तो अब हमारे पास property number I think हमारे पास थी 3rd 3rd के थे थे पार्ट्स थे ना मारे पास 3rd के दो जिसमें हमने पहला प्रूफ किया था and second part AC is BD modern तो AC is BD modern मैं इसमें लगांगा अब यह मैंने second equation यहां से बना ली थी मैंने पहले यह अब मुझे यूज आ रही थी इसलिए मैंने बना ली इससे 222 का square है जो उसका square कर दो दो दोनों तरफ तो power 4 आ जाएगी right side में 2 का square is 4 mode 7 अब अगर मैं यह second और third को property number 3 का second part लगाऊं तो A और C को multiply करेंगे left side में तो powers क्या हो जाएगी add तो power कितनी बन जाएगी 5554 इस congruent to right hand sides क्या है 4 and 1 तो 4 and 1 multiply right side में होगा which is 4 mode 7 आगे तो divide होगा नहीं क्योंकि यह 7 सी छोटा अभी भी इसको fourth मालो equation fourth and first देखो first में power कितनी है हमने 5555 तक पहुंचना है 5554 को जब मैं power 1 से multiply करूंगा powers add हो के 5555 तक पहुंचाएंगे हम तो one और four में भी वही property लगाके right side में क्या बनेगा four into three बनेगा four three जा कितना हो तो 12 वारा को जब आगे साथ से divide करोगे तो remainder कितना आ जाएगा पांच तो यह जो पहला number लिखा था इसका remainder when divided by seven is five second part आपने खुछ से ऐसे ही करना similar lines पे उसका remainder निकालोगे तो वो two आ जाएगा इन दोनों को जब add करोगे तो seven mode seven आएगा seven mode seven का मतलब क्या था zero mode seven तो remainder का है zero इसका मतलब जो हमने नंबर लिया था वो पूरा-पूरा क्या है divisible है seven से आएगा?